हमारा है labour cost variance, cost variance. अब जो बच्चे रेगुलर क्लास ले रहे हैं या पढ़ रहे हैं उन सभी से मैं कुछ कुछ चीज़ें पूछना चाहूँगा, वो बताएंगे। सबसे पहले अगर मैं बताऊं लेबर कॉस्ट वेरिएंस का, तो इसका फॉर्मूला होता है स्टैंडर्ड, या फिर मैं इधर भी लेके चलता हूँ एक मिनट, क्योंकि इस फॉर्मूले में आपको, चलिए लिखता हूँ मैं, standard hour into standard rate minus actual hour into में एक्चुअल रेट। फॉर्मूला समझ लीजिएगा पहले, और आपको लगेगा कि बिल्कुल सेम ही है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं ज़्यादा कुछ। तो सबसे पहले लेबर का जो हम काउंट करते हैं, लेबर को जो हम बनाएंगे, तो लेबर को किस में, आवर में, जैसे उसको किस में करते थे, क्वांटिटी में, मटेरियल तो क्वांटिटी में ही होगा, लेकिन लेबर किस में होगा, आवर में। तो वहाँ पे जहाँ जहाँ हमने क्वांटिटी यूज़ किया था, यहाँ पे हर जगह पे our use हो जाएगा। बस यहाँ पे एक ना आइडल टाइम और आ जाएगा, वो भी बड़ा सिंपल सी चीज़ है, वो भी देख लेंगे, ठीक है। लेबर, अच्छा एक्चुअल our, ठीक है। अब इसके दो टुकड़े हुए थे पहले, इसको दो पार्ट में हम अगर पहले देखो, ये क्लास उसी बच्चे को समझ में आएगी जिसने कि पहले वाला पॉइंट करा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग मैं लेके चल रहा हूँ। जो बच्चा डायरेक्टली ये देखेगा उसको समझ में नहीं आएगा लेबर कॉस्ट वेरिएंस। उसे पहले standard cost वेरिएंस के अंदर आपका मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस आपको देखना पड़ेगा, तभी समझ में आएगा ये। इसके बाद हमारा क्या था यहाँ पे, वहां पे था एक्चुअल क्वांटिटी, प्राइस का अलग था और यूसेज का अलग था। तो यहाँ पे प्राइस की जगह पे हमारा आएगा हमारा लेबर रेट वेरिएंस आएगा, वहां पे प्राइस था तो यहाँ पे आ जाएगा लेबर रेट वेरिएंस। जो वहां फॉर्मूला था, वहां का फॉर्मूला क्या था हमारा, वहां का फॉर्मूला था एक्चुअल क्वांटिटी था, तो अब आ जाएगा हमारा एक्चुअल our. और क्या था हमारा वहां पे स्टैंडर्ड रेट, तो यहाँ भी स्टैंडर्ड रेट रहेगा। माइनस में क्या था हमारा एक्चुअल रेट, तो यहाँ भी एक्चुअल रेट रहेगा। तो फॉर्मूले में देखिए कोई फर्क नहीं है। इसके बाद क्या था वहां पे यूसेज था, लेकिन लेबर को यूज नहीं करेंगे। हमारा वहां पे क्या था labour usage variance, sorry material usage variance वहां पे था, लेकिन यहाँ पे मटेरियल यूसेज वेरिएंस नहीं होगा, लेबर यूसेज वेरिएंस नहीं होगा। लेबर का क्या होगा हमारा, लेबर हमारा किस में काउंट होता है, अगर लेबर देखा जाए लेबर our, क्योंकि वहां पे यूज करते थे, यहाँ पे लेबर our variance में चला जाएगा। मैं अभी इसका अगर देखा जाए यहाँ पे क्या फॉर्मूला था सर, यहाँ पे स्टैंडर्ड रेट था, स्टैंडर्ड रेट और क्या था बताओ, स्टैंडर्ड क्वांटिटी की जगह क्या आएगा, स्टैंडर्ड our, minus में क्या आएगा एक्चुअल क्वांटिटी की जगह पे एक्चुअल our. पहले ये वाला देख लें आप यहाँ तक, फिर हम उसके आगे चलते हैं। हम क्वेश्चन नंबर करेंगे सत्ताईस। मैं सारे फॉर्मूले लिख देता हूँ इसका। लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, मैं फॉर्मूले लिख देता हूँ फिर मैं समझा के फिर करेंगे, ठीक है।
चलिए सर अब स्टार्ट करते हैं। मैं फॉर्मूला लिख रहा था, मैं कुछ बोल भी नहीं रहा था। हमारा अगला वेरिएंसेस है, स्टार्टिंग से देख लेते हैं। अगला वेरिएंसेस है हमारा labour cost variances. Labour cost variances का क्या मतलब है, हमने देखा था कि सर हम क्या सीखने वाले हैं, हम standard costing सीख रहे हैं। standard costing की अगर बात करें तो हमें निकालना क्या था सर, हमें निकालना था प्रॉफिट। ध्यान दीजिएगा फिर हम समझते जाएंगे। हमें क्या निकालना था, प्रॉफिट। प्रॉफिट निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होगा सर, आपको चाहिए होगा सेल्स और आपको क्या चाहिए होगा, कॉस्ट। कॉस्ट की हम बात कर रहे थे तो कॉस्ट के अंदर अगर देखा जाए तो कॉस्ट के अंदर काफ़ी सारे पॉइंट होते हैं। कॉस्ट के अंदर क्या क्या पॉइंट था सर, कॉस्ट के अंदर देखा जाए तो हो सकता है हमारा मटेरियल हमारा एक कॉस्ट है, हो सकता है हमारा लेबर कॉस्ट है और हो सकता है ओवरहेड। बस हमें इतना ही करना था। मटेरियल वाला हम कर चुके हैं, लेबर वाला आज करेंगे, ओवरहेड वाला कल करेंगे, तो ऐसे खत्म होगा। सेल्स और फिर प्रॉफिट का एक साथ ही हो जाएगा। तो लेबर कॉस्ट वेरिएंस या फिर मटेरियल कॉस्ट कर चुके हैं। तो एक बार ना मैं मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस का फॉर्मूला लिखना चाहूंगा इसे मिटा के। तो सर हमने सीखा था मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, इसका फॉर्मूला था सर स्टैंडर्ड रेट इनटू में स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में एक्चुअल रेट इनटू में इनटू में एक्चुअल रेट इनटू में एक्चुअल क्वांटिटी। ये तो था मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस का, मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस। इसके अंदर दो टुकड़े निकाल दिए सर आपने। क्या दो टुकड़े निकाले, एक प्राइस वेरिएंस और एक यूसेज वेरिएंस। अगर प्राइस वेरिएंस की बात करें तो क्या था सर, एक्चुअल क्वांटिटी इनटू में स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल रेट। और अगर हम यूसेज की बात करें तो यहाँ पे क्या था सर हमारा स्टैंडर्ड रेट इनटू में हमारा स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में एक्चुअल क्वांटिटी। अब इसके अंदर दो टुकड़े निकल गए थे सर। इसके अंदर दो टुकड़े कौन से थे सर, एक था हमारा मिक्स वेरिएंस और एक था हमारा यील्ड वेरिएंस। मैं पिछला सारा रिवाइज करा रहा हूं, ये यील्ड वेरिएंस। मिक्स वेरिएंस में क्या था, अब क्योंकि यहाँ स्टैंडर्ड रेट है तो इससे निकलने वाले जितने भी कंपोनेंट्स आएंगे, जितने भी आएंगे, सब में पहले स्टैंडर्ड रेट होगा। अब स्टैंडर्ड रेट के बाद देखा जाए तो हमारा क्या था यहाँ पे, रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में माइनस में actual quantity, revise standard quantity minus में एक्चुअल क्वांटिटी। और यहाँ पे क्या फॉर्मूला आया था सर, जब हमने यील्ड का निकाला था फिर से हमारा स्टैंडर्ड रेट होगा, यहाँ पे आ गया था हमारा स्टैंडर्ड रेट माइनस में revise standard quantity, revise standard quantity. ये सारा का सारा हमारा फॉर्मूला रहा था। कहाँ पे अच्छा हाँ, स्टैंडर्ड क्वांटिटी, ये सारा का सारा फॉर्मूला था। अब इसको कंपेयर करो, जिस बच्चे को ये आता है ना उस बच्चे को ये भी आ सकता है, ध्यान देना। जिस बच्चे को कॉस्ट वेरिएंस आता है वो बच्चा स्टैंडर्ड, तो जो बच्चा पहली क्लास में है, फर्स्ट क्लास देख रहा है स्टैंडर्ड की, तो उनको लेबर कॉस्ट वेरिएंस समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मैं बेस जो लेके चल रहा हूँ वो लेके चल रहा हूँ मैं किससे, standard cost वेरिएंस से लेके चल रहा हूँ, standard cost के मटीरियल वेरिएंस से लेके चल रहा हूँ, ठीक है ना। बेस मैं लेके चल रहा हूँ मटीरियल वेरिएंस से, और मटीरियल वेरिएंस को ही बेस मान के मैं कहाँ पर जा रहा हूँ, लेबर पे। तो जिन्होंने पहली क्लास नहीं देखी है मटीरियल का, उनको समझ में नहीं आएगा। अब हम इस ये वाली चीज़ें फॉर्मूला फॉर्मूले के लिए समझाने के लिए कंपेयर देखिए। सबसे पहले ये देखिए, क्योंकि लेबर है तो लेबर के अंदर या तो आप एक्चुअल टाइम लीजिए या फिर एक्चुअल our बोलिए, आप दोनों में से कोई एक वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि लेबर जो काम करेगा वो आवर के बेसिस पे दिया जाएगा। रेट तो दोनों में था, क्वांटिटी का भी रेट से होता है और लेबर का भी वेज रेट होता है। तो यहाँ यानी सर जहां जहां पे आपका अब क्या होगा, जहां जहां पे स्टैंडर्ड क्वांटिटी या फिर जहां जहां पे एक्चुअल क्वांटिटी शब्द का इस्तेमाल करा गया था वहां पे आप एक्चुअल our या फिर आप स्टैंडर्ड our का इस्तेमाल कर सकते हो या करना ही पड़ेगा, समझे बात आप। तो पहला फॉर्मूला देखिए क्या कहता है, स्टैंडर्ड रेट। तो देखिए यहाँ पे भी हमारा क्या है, देखिए स्टैंडर्ड रेट तो यहाँ पे भी है और एक्चुअल रेट तो यहाँ पे भी है, लेकिन जहां स्टैंडर्ड क्वांटिटी लगाना था वहां पे हमारा स्टैंडर्ड our लग गया, और जहां एक्चुअल क्वांटिटी लगाते थे वहां पे एक्चुअल our लग गया। तो पहले वाला फॉर्मूला देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ ये पार्ट रिप्लेस हुआ, ठीक है। उसके बाद अगला फॉर्मूला देखा जाए तो इससे क्या निकलता था, पहले हमारा प्राइस का वेरिएंस और यूसेज का वेरिएंस। तो यहाँ पे हमारा प्राइस तो निकल जाएगा, लेबर रेट वेरिएंस निकल जाएगा, जितना लेबर का रेट होगा। फॉर्मूला क्या कहता था, एक्चुअल क्वांटिटी, तो अब एक्चुअल क्वांटिटी तो है नहीं, तो क्या आ गया हमारा एक्चुअल our. और क्या कहता था, स्टैंडर्ड रेट अब भी है, एक्चुअल रेट अब भी है। तो देखेंगे तो बिल्कुल क्या निकल गया हमारा यहाँ पे, सेम निकल गया। दूसरा उसके बाद हमारा यूसेज था, यूसेज के जगह पे यहाँ पे हमारा आएगा एफिशिएंसी, के वर्कर कितना काम करता है। फॉर्मूला क्या था, स्टैंडर्ड रेट और standard quantity, actual quantity. Standard rate का स्टैंडर्ड रेट यहाँ पे गिवन है, एक्चुअल क्वांटिटी और स्टैंडर्ड क्वांटिटी के जगह पे बस आवर हमने यूज कर लिया है। इसके बाद इसमें से दो निकलते थे, लेकिन थोड़ा सा चेंजेस है, इसमें से कितने निकल गए साहब, इसमें से निकल गए हमारे तीन। तो ये वाला तीसरा वाला पार्ट हमारा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, समझेंगे। ये तीसरा पार्ट हमारा हो भी सकता है और तीसरा पार्ट हमारा नहीं भी हो सकता है, डिपेंड ऑन सिचुएशन।
अब ये है क्या आइडल our, क्योंकि लेबर के अंदर जैसे मान लो एक्चुअल में एक्चुअल our मैंने काम के लिए दिए थे दो सौ, लेकिन उसमें से बारह घंटे बारह आवर उसने क्या करा, वेस्ट हो गया, लाइट चले गया किसी वजह से, तो बारह घंटे हमारे क्या हो गए सर, बारह घंटे हमारे हो गए जिसके अंदर आइडल टाइम बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? आइडल टाइम, आइडल टाइम बोला जाएगा। तो यानी हम तनख्वाह तो उसको दो सौ घंटे का देंगे, लेकिन काम जो होगा एक्चुअल में वो कितना होगा, वर्क जो होगा वो कितने घंटे में होगा, एक सौ अट्ठासी। ये एक्चुअल our है, लेकिन इसे मैं बोल दूंगा एक्चुअल टाइम वर्क, जिसके अंदर काम हुआ है, एक्चुअल टाइम वर्क। तो दोनों एक्चुअल की बात कर रहा है, स्टैंडर्ड नहीं है। दो सौ घंटे की मैंने सैलरी दी, ये भी एक्चुअल है, लेकिन काम क्या वाकई में दो सौ घंटे हुआ? अगर पूरे दो सौ घंटे काम हो रहा है तो आइडल our तो होगा नहीं, तो ये वाली लाइन ही खराब है फिर हमारी, समझ रहे हो बात। लेकिन अगर दो सौ घंटे में से उसने बारह घंटे हमारे वेस्ट हो गए लाइट जाने की वजह से, रॉ मटेरियल की नहीं वजह से, बहुत सारे कारण से, तब ये वाला वेरिएंसेस आएगा जहां पे टाइम का वेस्टिंग होगा। और टाइम का वेस्टिंग को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? एक्चुअल में से अगर हम जितने घंटे की सैलरी दे रहे हैं उसमें से आइडल घटा देंगे तो उसे क्या बोलेंगे, एक्चुअल टाइम वर्क। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो यूज किया है स्टैंडर्ड रेट, स्टैंडर्ड our, वो तो पता ही है कैसे निकलेगा। एक्चुअल टाइम वर्क लिख दिया है, तो एक्चुअल टाइम वर्क का मतलब यहाँ पे क्या आना चाहिए, एक सौ अठासी, ठीक है ना। तो यहाँ पे दो एक्चुअल टाइम हो गए, एक एक्चुअल टाइम वर्क हो गया, एक नॉर्मल एक्चुअल टाइम हो गया। नॉर्मल एक्चुअल टाइम मतलब जितने में आपको तनख्वाह दिया गया है, और एक्चुअल टाइम वर्क का मतलब क्या होगा आपका, जिस समय में आपने काम किया है। तो अब इसके बाद जितने भी कहानी है वो सारा इससे ऊपर तो एक्चुअल वर्क में चलेगा, इसके बाद हमारा आ जाएगा, सॉरी एक्चुअल टाइम में चला जाएगा, एक्चुअल our में चला जाएगा, और उसके बाद एक्चुअल टाइम वर्क में चला जाएगा। तो यहां भी देखिए टाइम वर्क है, रिवाइज के बाद वहां पे एक्चुअल क्वांटिटी आता था, यहाँ पे क्या आ गया एक्चुअल टाइम वर्क, और ये वाला तो पहले वाला ही रहा। दूसरी बात, मान लीजिए आपका ये आइडल our है ही नहीं, तो ये वाला होगा क्या, कमेंट में बताइए। आइडल our नहीं है तो ये भी नहीं होगा सर। अगर आइडल our नहीं है तो यहाँ एक्चुअल टाइम वर्क की जगह पे क्या आ जाएगा, एक्चुअल our ही आ जाएगा। क्या आ जाएगा हमारा, एक्चुअल our ही आ जाएगा। तो एक बार पहले फटाफट से ये फॉर्मूला नोट करिए और इसके अंदर जो भी कंफ्यूजन है वो मुझसे पूछिए, फिर बताते हैं। ये फटाफट से ये फॉर्मूला यूज करिए एक बार। चलिए मैं इसे इरेज कर देता हूँ सारे फॉर्मूले को, क्योंकि फॉर्मूले तो हम रख नहीं सकते यहाँ पे, रीजन के क्वेश्चन भी करने हैं, तो सारे फॉर्मूले को मैं यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। एक्चुअल टाइम वर्क, और ये जो मैंने लिखवाया है इसी के बेस पे पूरा एक सवाल कर लेते हैं जो कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं अगेन कहना चाहूँगा कि भाई मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस पहले आना चाहिए, तभी आपको ये समझ में आएगा, ठीक है। सवाल नंबर हमारा है सत्ताईस।
तो सवाल नंबर सत्ताईस, जिन बच्चों को दिख जाए बहुत अच्छी बात है, जिनको ब्लर वगैरह दिख रहा हो थोड़ा मैनेज करेंगे। सवाल नंबर सत्ताईस में देखिए क्या कहता है, कहता है the following of the composition of the gang worker, यानी कोई गैंग है वर्कर, क्योंकि वर्कर वगैरह का जो होता है ना ये टीम बना लेते हैं, तो टीम को कई बार गैंग भी बोल देते हैं। Factory during the particular in one of the production department the standard composition wage rate hour, कहता है कि यहाँ पे जो गैंग है ना, एक स्किल्ड वर्कर का गैंग है, एक सेमी स्किल्ड है और एक अनस्किल्ड है। स्किल्ड का मतलब सभी होनहार है और सेमी स्किल्ड का मतलब क्या होगा, थोड़े से कम होनहार है। अनस्किल्ड का मतलब पूरे होना, अभी तो ट्रेनिंग पे चल रहे होंगे। The standard output of gang unit per hour, कहता है स्टैंडर्ड आउटपुट जो होता है पर आवर, यानी जो आपको ये दे रखा है कि इतने वर्कर है तो एक घंटे का आपको ये सारी जानकारी दी जा रही है। Standard hour per hour product during the month, standard during the month question however actual composition gang, during the month में हुआ क्या, स्किल के इतने लगे नंबर ऑफ वर्कर और वेजेस पेड रेट ये था। यहाँ पे स्टैंडर्ड का दे रखा है, यहाँ पे वेजेस का दे रखा है। Gang was engage two hundred hour, gang को दो घंटे हमने दो सौ घंटे पूरा काम लिया इनसे, which was बारह घंटे जो है ट्वेल्व our no production, यानी आइडल टाइम रहा था due to machine break down, machine ही बंद हो गई थी। आठ सौ दस यूनिट सिर्फ प्रोड्यूस कर पाए और out of the gang unit the month, एक मंथ का, और सारे वेरिएंसेस आपको निकालने हैं। तो बड़ी सीधी सी बात है, जो सारी चीजें आपको बताया गया वो मैंने यहाँ पे पढ़ दिया, बाकी बाद में तो क्वेश्चन लग जाता है और जिनके पास किताबें हैं उनको कोई ज़्यादा सोचने की दिक्कत है नहीं। तो मैं एक बार सवाल वैसे भी लिख देता हूँ, सवाल मेरे पास है मैं लिख भी देता हूँ, ठीक है। जिनके पास एम एन अरोड़ा की बुक है उनको तो दिक्कत ही नहीं होनी। चलिए सर क्वेश्चंस लिख देता हूँ। क्वेश्चन सत्ताईस है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आपकी किताब का, और ये क्वेश्चंस I C W A inter में पूछा गया है, यानी एक टफ क्वेश्चंस मांग सकते हैं इसको, तो ध्यान से देखिएगा। तो हम यहाँ पे वही टेबल जैसे पहले बनाते थे वही टेबल बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसके अंदर एक टेबल के अंदर एक पार्ट और एक्स्ट्रा जोड़ जाएगा। सर एक एक्स्ट्रा और क्या जोड़ने वाला है, यहाँ पे लेबर, फिर क्या लेते थे हम स्टैंडर्ड के हिसाब से, और स्टैंडर्ड में तीन चीजें थी, रेट, और अब क्या लेंगे हम एक्चुअल के हिसाब से। एक्चुअल के अंदर भी अब तीन चीजें आ जाएंगी।
ये देखिए, ये देखिए, एक आ जाएगा स्टैंडर्ड our, एक स्टैंडर्ड रेट और एक रिवाइज स्टैंडर्ड our, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा एक एक्चुअल our और एक्चुअल टाइम वर्क आवर कर देते हैं, और एक आ जाएगा एक्चुअल रेट। तो थोड़ा सा आप पहले इस फॉर्मेट को समझ लीजिए, इसके अंदर एक कॉलम और ऐड हो गया हमारा, ठीक है ना। कहता है यहाँ पे skilled two worker at a standard rate twenty. सवाल जो दे रखा है, मैं इधर सवाल लिख देता हूँ, मैं इधर सवाल या नीचे सवाल लिख देते हैं, ठीक है, उधर हम सारे फॉर्मूले से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। कहता है यहाँ पे कि आपको the standard composition working wage rate per hour per hour दे रखा है। यहाँ पे एक स्किल वर्कर है और एक सेमी स्किल है और एक अनस्किल है, अनस्किल्ड वर्कर है, ठीक है। दो worker at a standard rate, skilled के अंदर दो वर्कर हैं, ठीक है ना। मैं एक रफली आइडिया बता देता हूँ। कहता है टू वर्कर हैं स्टैंडर्ड के अंदर, दो वर्कर हैं जिनको बीस रुपए के हिसाब से रेट्स के मिलेगा। ये है हमारा स्किल। और ऐसे ही सेमी स्किल है जहां पे चार वर्कर हैं और इनको भैया बारह रुपए पर आवर मिलेगा। और आगे अगर हम बात करें तो अनस्किल है जहां पे हमारे चार वर्कर हैं, इनको भैया सस्ता देंगे आठ रुपए पर आवर। ये तो स्टैंडर्ड की डिटेल गिवन है। हाँ चलिए, नहीं चार ही तो है, ठीक है। आगे कहता है the standard output gang four unit, और ये सभी मिलके ना चार यूनिट बना देते हैं। ये गैंग को भिड़ा दिया मैंने, गैंग को काम करने के लिए दे दिया, तो एक घंटे में ये सभी गैंग मिल जाते हैं। कहता है standard output the gang four unit per hour. एक घंटे में अगर इन सभी गैंग को, इन सभी को लगा दिया जाए तो एक यूनिट बना के तैयार कर देंगे एक घंटे में। कितने, सॉरी एक घंटे में कितने यूनिट बना के तैयार कर देंगे? चार यूनिट तैयार कर देंगे। समझ में आई? कहता है अब हम आपको जो डिटेल देने जा रहे हैं, एक्चुअल जो गैंग है वो दे रखा है आपको, एक्चुअल गैंग दे रखा है आपको। सर एक्चुअल की डिटेल देखो, एक्चुअल में भी सेमी होगा, एक्चुअल में भी स्किल्ड होगा, सेमी होगा, अनस्किल्ड होगा। तो एक्चुअल में जो लगा, हमने सोचा था भैया दो वर्कर से काम निकलवा लेंगे, लेकिन स्किल्ड में तो दो ही लगे, यहाँ पे तीन लगे, फायदा हो गया। और यहाँ पे कितने लगा दिए, पांच लगा दिए। रेट जो था बीस था और रेट था चौदह और दस। तो कहता है एक्चुअल कंपोजिशन ये था, आवरली रेट ये जो था, कहता है however the actual composition gang, तो ये सभी मिलके, ये सभी गैंग मिलके फिर हमें यूनिट बना के दे पा रहे हैं, जो कि चार यूनिट था हमारा, ठीक है।
आगे कहता है the gang was engage two hundred hour, और इस गैंग को दो सौ घंटे रखा गया टोटल दो सौ घंटे। बोला भैया काम कर तू, दो सौ घंटे काम करवाएंगे, तो एक घंटे में चार यूनिट, तो दो सौ घंटे में कितना होगा, यहाँ पे यूनिट नहीं बताया। बोला इन्होंने आठ सौ दस unit product was record output, और ये आठ सौ दस यूनिट बना के दे दिया। मतलब दो सौ घंटे में जहां इनको आठ सौ यूनिट बनाना था, इन्होंने ताबड़तोड़ मेहनत करके कितने बना के दे दिए सर, आठ सौ दस बना के दे दिए। मैं थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, थोड़ा ऊपर लिख लेते हैं, ठीक है। तो कह रहा था कि इसने जो भी काम किया टोटल कितने काम किए, दो सौ आवर, और दो सौ आवर में भी इसने बारह घंटे तो नुकसान ही हो गया, तो एक सौ अट्ठासी एक्चुअल टाइम वर्क हो गया। और उसके अंदर इसने कितने यूनिट बना के दिए सर, आठ सौ दस यूनिट बना के दे दिए। ओके, यानी एक्चुअल हमें बना के दे रहा है कितने यूनिट, आठ सौ दस यूनिट बना के दे रहा है। तो हमें क्या करना होता है, या फिर मैं एक्चुअल अगर मैं वर्क की पहले, चलो आठ सौ दस यूनिट लिख दिया हमने, और आगे कहता है ये हमें आउटपुट दे रखा है और स्टैंडर्ड वेरिएंस और ये सारी चीजें निकालना है। अब हमें सब कुछ जितनी भी चीजें हैं, पहले यहां तक देखिए, क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया, क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया यहां तक? यहां तक जितनी भी चीजें आठ सौ दस, तो हमें अगर आठ सौ दस की चीजें दे रखी है तो हमें इसके हिसाब से कन्वर्ट कर देंगे। अगर देखा जाए तो हमारा कितने घंटे चला काम, दो सौ घंटे, और दो वर्कर लगेंगे, दो सौ घंटे के हिसाब से कितने घंटे आ जाएंगे ये, चार सौ घंटे। दो सौ घंटे काम चला तीन के हिसाब से सर छह सौ घंटे, और दो सौ घंटे का काम चला पाँच के हिसाब से एक हज़ार। और सेम देखा जाए तो हमारा कितने घंटे काम हो गया, अगर हम इसको काउंट कर लें लेबर के अंदर तो कितने हो गए, दो हज़ार आ गया। ठीक है, इन सभी ने मिलके आठ सौ दस यूनिट बना दिए। इन सभी ने मिलके कितने यूनिट बना दिए हमारे, आठ सौ दस यूनिट। और अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमारा हर दो सौ घंटे पे कितना खराब हो रहा है टाइम, हर दो सौ घंटे पे, यानी एक्चुअल वर्क कितना है एक सौ अठासी। तो अगर मैं इसको कंपेयर करूं तो एक्चुअल एक सौ अठासी को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे भाई साहब, एक सौ अठासी को दो से कर देंगे हम, एक सौ अठासी को दो से, कैलकुलेटर देना, एक सौ अठासी को दो से कर देंगे तो ये आ जाएगा तीन सौ छिहत्तर। कितना आ जाएगा ये तीन सौ छिहत्तर। वेस्टेज टाइम करते हुए, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे जो एक्चुअल टाइम वर्क था वो था एक सौ अठासी, एक सौ अट्ठासी घंटे काम चले हैं, एक सौ अट्ठासी घंटे काम चले हैं एक वर्कर के लिए। एक वर्कर ने एक सौ अट्ठासी घंटे काम किए हैं। यहाँ पे एक वर्कर ने चार सौ एक ने छह सौ एक ने, ये सब ने मिलकर इतना काम किया है हमारा, क्योंकि नंबर ऑफ वर्कर ज्यादा था। एक वर्कर ने एक सौ अट्ठासी, तो भैया दो वर्कर कितना काम करेंगे तीन सौ छिहत्तर, तीन वर्कर कितना काम करेंगे एक सौ अठासी इंटू में एक सौ अठासी इंटू में तीन, पांच सौ चौसठ, और पांच वर्कर एक सौ अठासी इंटू में पांच, नौ सौ चालीस। और ये टोटल काम होगा हमारा तीन सौ छिहत्तर प्लस में पांच सौ चौसठ प्लस में नौ सौ चालीस, तो अठारह सौ अस्सी, और यही आना चाहिए अठारह सौ अस्सी आना चाहिए। पहले तो आप इस वाले टेबल को मैंने एक बनाया है, जिसका जो भी डाउट है आप पूछ लीजिए, मैं दोबारा बता देता हूं। नहीं तो हमारे पास चार यूनिट बनाने के लिए हमें एक घंटे काम कराना पड़ेगा और एक्चुअल में दो सौ घंटे काम कराए हैं और ये कॉम्पोजिशन था, तो एक्चुअल हमने इसको मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई करके हमने एक्चुअल our निकाल लिए, क्योंकि भैया दो सौ घंटे काम चले हैं, यहाँ दो वर्कर हैं तो एक्चुअल चार सौ घंटे होंगे। दो सौ घंटे काम चले हैं और सेमी में तीन वर्कर हैं तो छह सौ घंटे काम होंगे। दो सौ घंटे काम चले हैं, पांच वर्कर है तो कितने घंटे होंगे ये। अब एक्चुअल टाइम टेकन कैसे निकाला, एक्चुअल टाइम वर्क कैसे निकाला? भैया बारह घंटे तो खराब ही हो गए, तो एक्चुअल में एक सौ अट्ठासी घंटे काम हुए हैं, जिसमें प्रोडक्शन हुआ है तो एक सौ अट्ठासी घंटे काम दो वर्कर ने मिलके इतना करा होगा, एक सौ अट्ठासी घंटे काम तीन वर्कर ने मिलके इतना करा होगा, एक सौ अट्ठासी घंटे काम पांच वर्कर ने मिलके इतना करा होगा। तो हमने इसको इस रेशियो में क्या करा, बांट दिया या फिर इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये दो कॉलम तैयार हो गए। और एक्चुअल रेट में तो सर कोई सवाल ही नहीं होना चाहिए, that is बीस और चौदह और दस। पहले ये देख लीजिए, टेबल बनने के बाद तो आपने फॉर्मूला लगाना है, पहले ये तीनों चीजें समझ लीजिए, फिर हम आ जाएंगे रिवाइज्ड पे। रिवाइज्ड बड़ा ही आसान होता है, फिर हम इस पे आ जाएंगे। पहले तीनों चीजें समझ लीजिए, कोई दिक्कत है तो बताइए। ये तीनों चीजें बता दीजिए, आपको समझ में आ गया हो तो फिर हम आगे चलें। तीनों चीजों में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, बताइए इस तीनों में।
अभी देखता हूँ, ये सारा ब्लू ब्लू क्या हुआ है इसमें, एक मिनट दिखाना। नहीं, क्या ये फॉन्ट का स्टैंडर्ड है कोई? सबका स्टैंडर्ड एक रखेगा? नहीं, ठीक नहीं है। वेक्टर भी ठीक नहीं है, नहीं। कोई डाउट है तो बता दीजिए, है कोई डाउट? सर दो हज़ार टोटल कैसे आया, और सर फॉर्मेट की हेडिंग में क्या लिखना है? फॉर्मेट तो आप लिख सकते हो नॉर्मल कैलकुलेशन या फिर वर्किंग नोट लिख सकते हो। सर क्लियर है। एक बच्चे का आया है कि सर दो हज़ार टोटल कैसे आया? दो हज़ार टोटल आया क्योंकि वैसे टोटल तो दो सौ घंटे थे ना, लेकिन वर्कर भी तो देखिए ना दस वर्कर काम कर रहे हैं, तो दो सौ घंटे थे और दस वर्कर तो दो हज़ार ही घंटे बनने हैं यहाँ। तो यहाँ कितने घंटे बनने हमारे? दो हज़ार घंटे ही बनेंगे, है कि नहीं? क्लियर है। चलिए अब हम क्या करेंगे, आपको पता पता है कि जैसे हमारा आठ सौ दस यूनिट है, तो अगर हम स्टैंडर्ड पे काम करते तो इसको हमें एक्चुअल को स्टैंडर्ड के हिसाब से लेके चलना पड़ेगा। कैसे लेके चलेंगे सर? लेके चलेंगे, हमने बनाया कितने, आठ सौ दस यूनिट, और हम चार यूनिट अगर बनाते तो डिवाइड चार, तो ये कितने का आ गया आठ सौ दस और डिवाइडेड बाई चार, तो ये एक घंटे का काम आ गया। ये कितने घंटे का काम आ गया? एक घंटे का। हमें कितने घंटे का काम निकाल के दिखाना है? दो सौ घंटे का। आप ऐसे समझ लीजिए कि आपका ये एक घंटे का काम आ गया और आपको निकालना है दो सौ घंटे का। या फिर आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि आपने एक्चुअल में आठ सौ दस यूनिट बनाए, और अगर स्टैंडर्ड होता आठ सौ दस यूनिट बनाने के लिए आप यूनिट बनाते तो चार यूनिट बनाता एक घंटे में, तो यहाँ पे नंबर ऑफ our आ गए, नंबर ऑफ our आ गए सर, ठीक है ना। और आपको नंबर ऑफ our मिल जाएंगे कि स्टैंडर्ड के हिसाब से नंबर ऑफ our कितने यूनिट में बन जाने चाहिए। तो इसका मतलब है सर आठ सौ दस बनाए हैं, एक घंटे में कितने यूनिट बना रहे हो? चार, तो डिवाइड चार, तो देखा जाए तो आपको एक घंटे में दो सौ दो पॉइंट पांच यूनिट बना देना चाहिए। मतलब कि पूरे इस टाइम में दो सौ दो घंटे पॉइंट पांच आवर में ये आठ सौ दस यूनिट बनके तैयार हो जाना चाहिए। यही कहना है इसका मतलब। समझ में आई बात मैं क्या कह रहा हूं?
मैं ये कहना चाह रहा हूं कि भाई साहब यहाँ पे कितने यूनिट बने हमारे, आठ सौ दस यूनिट बने हैं, आठ सौ दस यूनिट। और स्टैंडर्डली देखा जाए तो कितने यूनिट तैयार हो जाता है सर, चार यूनिट तैयार हो जाता है स्टैंडर्डली देखा जाए तो। इसका मतलब ये जो आया था हमारा दो सौ दो पॉइंट पाँच, यानी हमारा ये आठ सौ दस आठ सौ दस यूनिट को बनने में इतने घंटे में तैयार हो जाना चाहिए। तो सर इतने घंटे में तैयार हो जाना चाहिए, तो अगर चार वर्कर है तो कितने घंटे लेगा, अगर चार वर्कर है, दो वर्कर यहाँ पे है तो कितने घंटे लेगा, दो सौ दो, दो सौ दो पॉइंट फाइव इंटू में दो वर्कर, तो ये चार सौ पाँच घंटे ले लेगा स्टैंडर्ड our, चार सौ पाँच घंटे ले लेगा। दूसरा कितने लेगा, चार वर्कर है, दो सौ दो पॉइंट फाइव इंटू में चार, साहब ये आठ सौ दस घंटे लेगा। ये भी कितना लेगा, आठ सौ दस घंटे। स्टैंडर्ड रेट तो हमें पहले से ही पता था, बीस बारह आठ, बीस बारह और आठ। देखिए पहले ये भी देख लीजिए, दो टेबल और, दो टेबल और बना दिया, इसको भी देख लीजिए। जिसका डाउट है आप पूछ लेना, क्योंकि एक क्वेश्चन है जो थोड़ा सब कुछ मिक्स है इसके अंदर, उस हिसाब से कर रहे हैं। बताइए सर क्लियर है आठ सौ दस दीप्ति, बताइए पहले सभी बच्चे बता दीजिए ये वाला पॉइंट क्लियर है, ताकि बस एक रिवाइज वाला है ये करना रह जाएगा, फिर तो बस फॉर्मूले लगने हैं। सर जैसे एक्चुअल दो सौ आवर लगे थे तो स्टैंडर्ड में दो सौ पाँच लग जाएंगे। हाँ नहीं, अब ये कहने का मतलब ये है तुषार कि स्टैंडर्ड में दो सौ पाँच, दो सौ दो पॉइंट पाँच आवर लगने चाहिए थे स्टैंडर्डली, हमने सोचा था, लेकिन लेबर इतना मेहनती निकला कि उसने दो सौ घंटे में फटाफट निपटा दिया। तो हमारा यहाँ फायदा होगा, ज्यादा से ज्यादा फेवरेबल आएगा हमारा। कभी भी ऐसा मत सोचना जितना स्टैंडर्ड हो उससे हमेशा ज्यादा ही एक्चुअल होगा, ये भी पॉसिबल है। स्टैंडर्ड हमने ज्यादा सोच लिया और एक्चुअल कम हो गया टाइम, ठीक है। अब इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, जो हमारा एक्चुअल our होता है उसको किस रेशियो में बांट दिया जाता है हमारा स्टैंडर्ड के रेशियो में, और स्टैंडर्ड का रेशियो आप यहां से निकाल लीजिए या वर्क लेबर वर्कर से रेशियो से निकाल लीजिए स्टैंडर्ड का। तो स्टैंडर्ड का रेशियो जब आप निकालेंगे तो ये क्या निकल के आएगा सर, ये निकल के आएगा जो भी हमारा है रेशियो, जैसे कि चार सौ पाँच, आठ सौ दस, आठ सौ, तो एक दो दो ये रेशियो निकल के आया ना। अगर मैं यहाँ कर दूं, एक बार में कट गया, दो बार में दो दो, तो इसको बांट देते हैं किसको, दो हज़ार डिवाइडेड बाय पाँच इंटू में, सॉरी दो वर्कर है तो, तो दो हज़ार डिवाइडेड बाय, सॉरी इसको जो बांटेंगे हम हम इसको जो बांटेंगे वो ये वाला रेशो लेंगे, एक्चुअल टाइम। मैंने ये वाला ले लिया एक्चुअल टाइम टेकन में, इसको रेशो में बांटना है। तो आठ सौ अस्सी डिवाइडेड बाय पाँच इंटू में एक, तो ये आ गया तीन सौ छिहत्तर, और इंटू में दो तो ये आ गया सात सौ बावन, और ये भी आ गया सात सौ बावन। यानी सर पिछले वाले क्वेश्चंस में मटेरियल वाले में और इसके अंदर क्या बदलाव रहा और क्या चेंजेस है, तो बड़ी सिंपल सी बात है। इसमें चेंजेस क्या है, अगर आइडल टाइम हुआ तो जो रिवाइज निकालेंगे वो एक आइडल टाइम माइनस करने के बाद A T W actual time work के रेशो को हम कन्वर्ट करेंगे इसमें, ठीक है। तो ये था हमारा, इसका टोटल करना चाहते हो कर सकते हो, अठारह सौ अस्सी ही आना है इसका टोटल, और इसका टोटल दो हज़ार ही आना है, दो हज़ार से ज़्यादा आएगा ना, चार आठ आठ सोलह चार बीस, कितना आ जाएंगे दो सौ दो हज़ार पच्चीस है ना, पच्चीस चार चार बीस आठ, ठीक है ठीक है। अब क्या लगाना है सर, फॉर्मूले लगाने हैं सिर्फ। पहला फॉर्मूला क्या कहता है, material sorry labour cost variance. क्या फॉर्मूला है सर इसका, स्टैंडर्ड our into में स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल our into में एक्चुअल रेट। चलिए सर हमारे पास तीन है, मैं एस एस यू कर देता हूँ, एस एस एम कर देता हूँ, ठीक है, एक एस के लिए, एक एस एम और एक यू कर देते हैं, ठीक है। चलिए इसका निकालते हैं। स्टैंडर्ड our क्या था हमारा चार सौ पाँच, रेट क्या था सर बीस रुपये, इसका क्या है सर आठ सौ दस, इसका क्या है सर आठ सौ दस, इंटू में क्या है हमारा बीस, बारह रुपये, इंटू में क्या है हमारा आठ रुपये, माइनस एक्चुअल our चार सौ, चार सौ। फॉर्मूला भी आपने लिखा है, आप देखते जाइए, एक्चुअल our into में रेट बीस रुपये, यहाँ पे क्या था सर छः सौ, यहाँ पे क्या है सर हजार, रेट क्या है सर चौदह, रेट क्या है सर दस। सॉल्व करिए पहले को, क्या आ रहा है सॉल्व करके करना, सॉल्व करिए फटाफट बताइए, जितने बच्चे लाइव क्लास देख रहे हैं फटाफट बताइए, मैं आपके आंसर का ही वेट करूंगा। तो देखिए चार सौ पाँच, चार सौ, आठ सौ दस, तो सब कुछ देखा जाए तो फेवरेबल ही है हमारे में, बस एक ये एडवर्स आ सकता है क्योंकि आठ सौ दस सोचा था इन्होंने, हज़ार क्वांटिटी ले लिया और रेट भी बढ़ गया हमारा। सर अगर आइडियल नहीं हुआ तो फिर एक्चुअल, हाँ अगर आइडियल नहीं हुआ तो हमारा इस कॉलम का कोई मतलब ही नहीं है, फिर तो नॉर्मल चलेगा। मैंने इसमें सब कुछ डाल दिया है क्वेश्चन। पहले का कितना है सौ आ गया पहले का, और ये भी आ गया फेवरेबल, और दूसरे का देखा जाए तो दो सौ दो है ना, तो दो सौ दस इंटू दो चार सौ बीस दूसरे का, क्यों? छः दो दो सौ दस और दो का ही तो डिफरेंस है, चार सौ। इसका आ जाएगा हमारा दो सौ। इसका बताओ कैसे आ सकता है? छह सौ में से अगर आठ सौ दस माइनस करेंगे तो दो सौ दस बचा,
आठ सौ दस बीस
बारह सौ और चौदह भी तो है, तो चौदह और बारह दो का ही तो डिफरेंस है।
छः सौ
हाँ तो दो सौ दस इंटू में दो
एक सौ बीस
तेरह सौ बीस, ऐसा कैसे?
आठ दस है तीन बाई बारह सत्तानवे सौ बीस
हाँ ठीक है,
पच्चीस सौ।
हाँ सही बताएं, अगर हम कॉमन ले लें तो दो सौ दस मल्टीप्लाई दो तो चार सौ बीस, ऐसा कैसे हो रहा है? चलो कितना आ रहा है? तेरह सौ। फेवरेबल एडवर्स देख लो यार, रेट ज़्यादा है, चलो फेवरेबल आएगा। अगला तेरह सौ बीस बता दिया दीप्ति ने, अगला भी बता दो। अगला पैंतीस सौ बीस, क्या है हमारा पैंतीस सौ बीस? एडवर्स, एडवर्स टोटल अगर देखा जाए तो कर दो आप, एडवर्स कितना आ गया? इक्कीस सौ आ गया एडवर्स। ठीक है, ठीक है ना। अगला क्या देखेंगे? लेबर प्राइस वेरिएंस। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं यहाँ पे। क्या फॉर्मूला होता है इसका सर? एक्चुअल are into में स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल रेट। तो फिर से एस के लिए निकालेंगे, एस एम के लिए निकालेंगे, यू के लिए निकालेंगे। एक्चुअल are देखा जाए तो चार सौ, छह सौ और एक हज़ार। स्टैंडर्ड रेट देखा जाए तो बीस, बारह और आठ। एक्चुअल रेट देखा जाए तो बीस, चौदह और दस। तो पहले वाले का तो सर जीरो ही आ जाएगा, है ना। दूसरे का आ गया बारह सौ और वो भी क्या एडवर्स, और तीसरे का आ गया हमारा दो हज़ार, वो भी क्या एडवर्स। तो टोटल बन गए बत्तीस सौ एडवर्स। ठीक है, इसके बाद क्या निकाल लेंगे हम? लेबर आपका efficiency variance. Labour efficiency variance क्या कहता है? स्टैंडर्ड रेट ले लो और यहां ले लो आप क्या, स्टैंडर्ड our minus में एक्चुअल our कर दो, सिंपल सी बात है। तो हम किसके लिए निकालेंगे, एस, एस एम और यू। अगर हम बात करते हैं एस का स्टैंडर्ड रेट, तो सर ये आ गया बीस, बारह और आठ। स्टैंडर्ड our चार सौ पाँच, आठ सौ दस और आठ सौ दस माइनस चार सौ माइनस छह सौ माइनस एक हज़ार। तो अगर हम इसे देखें, थोड़ा मैं साइड कर देता हूं ताकि आपको दिख जाए। चलिए, पहले का क्या आ जाएगा हमारा, पांच डिफरेंस है बीस, सौ, और वो भी क्या फेवरेबल, छह सौ यहाँ पे दो सौ दस इंटू में बारह, पच्चीस सौ बीस, वो भी फेवरेबल, आठ सौ हजार यहाँ पे आ गया हमारा नेगेटिव में, कितने आ गए पंद्रह सौ बीस, और ये भी क्या आ गया हमारा एडवर्स। तो टोटल नेट में देखा जाए तो ये फेवरेबल है, यानी हम अगर एफिशिएंसी वर्कर के काम करने की क्षमता की बात करें तो ठीक ठाक था, हमारे फेवर में रहा था, कितने ग्यारह सौ फेवरेबल। लेकिन अगर हम जब प्राइस की बात कर रहे थे तो हमारे ठीक ठाक नहीं रहा था। आप देख पाएंगे कि यहाँ पे प्राइस तो ठीक था लेकिन प्राइस बढ़ गए हैं, तो हमारा जो जो हमारा डिस्टर्ब हुआ स्टैंडर्ड और एक्चुअल के सोच के अंदर, वो प्राइस की वजह से ज़्यादा हमें मार पड़ी है। बाकी लेबर ने तो काम अपना एफर्टफुल अच्छे से किया है। और जब आप इन दोनों को जोड़ देंगे ना तो हमेशा किसके बराबर आना चाहिए इसका, वो तो टेस्टिंग करने के लिए जैसे जैसे हमने पार्ट निकाला था वैसे वैसे ही होगा। अब क्योंकि यहाँ पे अगला देख लेते हैं, इसको इधर कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगला देख लेते हैं आपका आइडल टाइम है, तो हम क्या निकाल लेंगे, लेबर आइडल टाइम का, ठीक है ना। तो क्या फॉर्मूला था लेबर आइडल टाइम में, देखो लेबर आइडल टाइम में क्योंकि ये स्टैंडर्ड से निकला है तो स्टैंडर्ड रेट तो होगा ही होगा भाई साहब इसमें। इसके बाद क्या लिखा था हमने, standard hour, standard hour minus में क्या था हमारा sir, A T W, actual time work. हमेशा याद रखिएगा ये हमेशा आपका एडवर्स ही आएगा, कुछ भी हो जाए हमेशा क्या आएगा ये एडवर्स। यहां से जो हम शो करेंगे ना वो एडवर्स ही होगा हमेशा, इस बात का ध्यान रखिएगा। हालांकि इस वाले सवाल में देखो पॉजिटिव आएगा लेकिन हम एडवर्स ही बोलेंगे इसको, क्योंकि ये कभी आ ही नहीं सकता। और अनस्किल्ड आ गया, ठीक है। तो स्टैंडर्ड रेट कितना है सर, बीस, बारह और आठ। स्टैंडर्ड our चार सौ पाँच, आठ सौ दस और आठ सौ दस, माइनस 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 तीन सौ छिहत्तर, पाँच सौ चौंसठ और नौ सौ चालीस। ये हमेशा ऑलवेज एडवर्स होगा।
पाँच सौ अस्सी आ गया, ये एडवर्स होगा। लेकिन देखो देखने को तो आपको पॉजिटिव लगेगा, ये पॉजिटिव और नेगेटिव तो एक सोच है कि पॉजिटिव आ गया तो एडवर्स और नेगेटिव ये बोलते हैं, लेकिन आइडल टाइम के अंदर हमेशा ये एडवर्स ही रहेगा। कितना आएगा? क्योंकि ये तो सर हमेशा क्या कर रहा है, टाइम ही खराब हो रहा है हमारे लिए, नुकसान ही है ये, हमेशा कुछ भी हो जाए ये तो नुकसान ही रहेगा। अगला, हाँ ये नौ सौ चालीस, एक हजार चालीस, इन तीनों को जोड़ दीजिए।
का अलग ही आएगा।
क्यों नीचे का आप इसको नेट कर दीजिए, मैं एडवर्स कर देता हूँ। ये आपका पॉजिटिव है और ये माइनस है, लास्ट में जो रिजल्ट निकलेगा एडवर्स बोल देंगे, ये नेगेटिव, इसको नेट कर दो। नेट में नहीं, नेट कर दो। कितने आ रहे हैं? ट्वेंटी फोर, ये एडवर्स रहेगा। मुझे लग रहा है कहीं कैलकुलेशन में मिस्टेक तो नहीं है, एक बार चेक कर लो, एक बार कैलकुलेशन में मैच कर लो। सर तैंतीस सौ बावन है, अब समझ में नहीं आया। एक बार कैलकुलेशन चौबीस सौ बानवे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये आपका फॉर्मूला देखना, फॉर्मूले में मैंने स्टैंडर्ड करा, एक बार आप भी चेक करिए, स्टैंडर्ड करा एक्चुअल करा है? नहीं नहीं ये एक्चुअल होगा ये, क्योंकि हम जो कंपैरिजन करेंगे एक्चुअल our कितना लगा और उसमें से एक्चुअल टाइम, तो दोनों का डिफरेंस क्या होगा, आइडल टाइम। आइडल टाइम क्या होता है हमारा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है ना, तो ये लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ी हो गई, एक्चुअल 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 चार सौ, छः सौ, छः सौ के बाद एक हज़ार, चार सौ अस्सी, चार सौ, टोटल तेरह सौ बयानवे, ये एडवांस है। बुक के अंदर थोड़ा सा उसमें एरर दे रखा होगा, उसको ठीक कर लेना इसमें, ठीक है ना। तेरह सौ बयानवे। अब आ जाते हैं अगले पे, चौदह सौ चालीस है, हाँ वो बुक के अंदर थोड़ा सा होगा एरर। अब अगले पे आ जाते हैं। अगला क्या है हमारा, मिक्स। क्या फॉर्मूला कहता है, स्टैंडर्ड रेट तो होगा ही होगा, और इनटू क्या था हमारा बताइए, मिक्स में मिक्स किस किस में कंपेयर करेगा हमारा, मिक्स करेगा रिवाइज में, और रिवाइज के जगह पे जहां जहां पे एक्चुअल लग रहा था वहां पे क्या ले लेंगे हम, तो फॉर्मूला क्या कह रहा था, रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी लिख दिया मैंने, our minus में ए टी डब्ल्यू। तो अब हम निकाल लेते हैं किसका sir, skill, semi skill, unskill का। तो स्किल चार कितने हो जाएंगे हमारे इसके, स्टैंडर्ड रेट तो हमारे कितने हैं बीस, बारह और आठ। रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्या है हमारा, रिवाइज स्टैंडर्ड और क्वांटिटी का तीन सौ छिहत्तर, सात सौ बावन, सात सौ बावन, और इसके अंदर एक्चुअल टाइम टेकन क्या है तीन सौ छिहत्तर, पाँच सौ चौंसठ और नौ सौ चालीस। निकाल लीजिए सर, ये तो ज़ीरो हो जाएगा। अगला देखिए बाईस सौ, अगला पंद्रह सौ चार, नेगेटिव, ये है हमारा नेगेटिव। नेट में क्या आया
सात सौ बावन।
सात सौ बावन, सात सौ बावन क्या है ये सात सौ बावन हमारा फेवरेबल, पंद्रह सौ चार, सात सौ बावन फेवरेबल है। चलो एक और निकाल लें। वेरीफाई कैसे करना, इन इसका इन सभी का जोड़ कितना हो जाना चाहिए, क्योंकि ये इसी में से निकला है हमारा एफिशिएंसी में से, है ना। तीनों का एक और निकाल के हम कर लेते हैं। तो एक और कहाँ करें, यहाँ स्पेस है, एक यहाँ कर लेते हैं।
चलिए सर, लेबर यील्ड वेरिएंस क्या कहता है? स्टैंडर्ड रेट इनटू में हम किससे कंपेयर करेंगे? स्टैंडर्ड और रिवाइज से करेंगे हम। तो क्या होगा? स्टैंडर्ड our minus में रिवाइज स्टैंडर्ड our, बस। तो आपका स्किल आ गया, सेमी स्किल आ गया, इसको क्या लिख रहे हैं? सेमी स्किल को हम एस एम लिख रहे हैं, और अनस्किल आ गया। तो स्टैंडर्ड रेट क्या है सर? ये बीस, बारह और आठ। स्टैंडर्ड our चार सौ पाँच, आठ सौ दस और आठ सौ दस। माइनस कर दीजिए इसको, माइनस किससे करना है हमारा? रिवाइज, तीन सौ छिहत्तर, सात सौ बावन, सात सौ बावन करिए,
सौ अस्सी छः सौ छियासठ, पाँच सौ अस्सी है।
पाँच पाँच सौ अस्सी, छः सौ छियानवे,
ये सात सौ बावन है,
सात सौ सात सौ बावन,
चार सौ चौंसठ।
सारा पॉजिटिव प्लस कर दीजिए। तो इसको दिखा दे, दिखाइए इसको,
आपने कहा चार सौ चौंसठ बोला नीचे वाला, नीचे वाला।
ये सत्रह सौ फेवरेबल। अब इन तीनों को जोड़िए, माइनस तेरह सौ बानवे। तो ये हमारा एक्चुअल वेरीफाई हो गया कि हमारा एरर नहीं है। बुक के अंदर थोड़ा ऊपर नीचे हो गया इसके आंसर में, तो उसको चेक कर लीजिएगा। तो ये था हमारा पूरा क्वेश्चन। इससे मुश्किल कोई लेबर में क्वेश्चंस बनता ही नहीं है, जिसमें सब कुछ पूछ लिया गया, बाकी आसान आसान है।